In this tutorial I will show you how to clear RAM cache. Windows 10 and Windows 11 में RAM Cache को क्लियर करके माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की स्पीड को कैसे इन्हांस कर सकते हैं। सबसे पहले माई Computer की प्रॉपर्टीज पर अप्लाई करेंगे। इस बॉक्स में हमने फाइंड करना है इंस्टॉल्ड RAM. तो मेरे पास यहाँ पर जो इंस्टॉल्ड RAM है वो सिक्स जी बी है। इसके बाद इस बॉक्स को हमने मिनिमाइज करना है। जस्ट यहाँ पर हमने देखना है कि हमारी RAM कितनी है और कितनी यूज़ हो रही है, ये भी अब हमने देखना है। इसको मिनिमाइज करने के बाद हमने टास्क बार पर राइट क्लिक करना है। तो जैसे ही हम टास्क बार पर राइट क्लिक करेंगे, टास्क मैनेजर पर अप्लाई करेंगे तो टास्क मैनेजर का बॉक्स कुछ इस तरह से हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारे टैब्स हैं। परफॉर्मेंस को सिलेक्ट करेंगे और लेफ्ट साइड पर भी देखें तो हमारे पास काफ़ी सारे परफॉर्मेंस सेटिंग्स हैं, सीपीयू, मेमोरी वगैरह। इसमें भी हमने मेमोरी को सिलेक्ट करना है और बॉटम में फाइंड करना है कैशेड। तो जैसे ही हम इसको फाइंड कर लेंगे, हम देख सकते हैं कैशेड जो है वो 3.3 या 3.4 है। तो बेसिकली जो मेरी टोटल RAM है वो सिक्स जी बी है, तो इसमें से 3.3 जी बी जो है वो यूज्ड है। तो इसके बाद हमने क्या करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां से इस लिंक को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद एक ब्राउज़र, जो भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हैं उसको आपने ओपन करना है, चाहे वो एज है या इसके अलावा आप गूगल क्रोम यूज़ करते हैं। इसकी सर्च में हमने या इसके लिंक को हमने पेस्ट करना है इसकी सर्च में और इंटर के बटन पर प्रेस करेंगे। तो जैसे ही हम इंटर करेंगे तो यहाँ पर हम देख सकते हैं रैम मैप, इसको हमने डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड रैम मैप इसके ऊपर हमने क्लिक करना है तो फाइल ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगी। यहाँ पर हमने जस्ट चंद सेकंड वेट करना है। तो जैसे ही ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी, इसके बाद हमने इसके फोल्डर को ओपन करना है। सिंपल हमने ओपन फाइल करना है या ओपन फोल्डर करेंगे तो हमारे पास डाउनलोड फोल्डर यहाँ पर अवेलेबल है। इसको हमने एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट करेंगे, राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक्सट्रैक्ट करेंगे। एक्सट्रैक्ट करने के बाद डेस्टिनेशन जो है उसको सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट फोल्डर करने के बाद यहाँ पर हमने इसको एक्सट्रैक्ट कर देना है। यानी कि डेस्कटॉप पर अगर करना चाहते हैं तो डेस्कटॉप पर इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। अगर यहाँ पर हम देखें तो डेस्कटॉप पर हमारे पास जो फाइल्स हैं वो एक्सट्रैक्ट हो चुकी हैं। इसमें जो फर्स्ट फाइल है इसको हमने सिलेक्ट करना है। तो जैसे हम इसको सिलेक्ट करेंगे यानी कि डबल क्लिक करके ओपन करेंगे तो एक बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर हम देख सकते हैं। एग्री के बटन पर क्लिक करेंगे तो रैम मैप हमारे पास ओपन हो जाएगा। ये सिंपल सा मेथड है इसको ओपन करने का, बहुत ही आसान सा मेथड है अपनी कैशेज को क्लियर करने का। तो टॉप पर अगर हम देखें हमारे पास काफ़ी सारे टैब्स हैं, इसमें हमने सिलेक्ट करना है एम्प्टी को। तो लेफ्ट साइड पर अगर हम देखें तो फाइल के बाद है हमारे पास एम्प्टी, इसको हमने सिलेक्ट करना है और बॉटम में सिलेक्ट करना है एम्प्टी स्टैंड बाय। तो जैसे ही हम एम्प्टी स्टैंड बाय करेंगे और मेमोरी के बॉक्स में हमने फाइंड करना है कैशेड, तो कैशेड जो है वो रिमूव हो चुकी है, यानी कि क्लियर हो चुकी है। हमारे PC की स्पीड इससे काफ़ी फास्ट होने वाली है। इस सेटिंग को करने के बाद आपको कोई भी जंक फाइल रिमूव करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट हमने अपनी मेमोरी को रिलीज़ कर दिया है, जिससे क्या होगा हमारे PC की परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर हो जाएगी एज़ कंपेयर टू प्रीवियस।